सो हेलो गई स्वागत है अब सभी का हमारे यूटीब चैनल सेनिटर पॉन की ओमर पड़तों का इस आज का वीडियो बहुत यादा हेल्पूल होने माल है क्योंकि आज की वीडियो मैं आपको बताऊंगा कि फ्री फायर का बेस्ट कस्टमेशूडी को चेंज करके उसमें मतलब एक्स्ट्रा इस्ट्रीक आप कैसे यूज कर सकते हो इसकिल्स यूज कर सकते हो एड़ आपको यही बताऊंगा कि कस्टमेशूडी को ज्यादा अच्छा रखने के एडवांटेज डिसद्वांटेज पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हो तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना और इससे पहले कि अगर आप हमारे चल पर नहीं आरो तो वीडियो के लाइक कर दे चैनल को सास्क्राइब कर दो फ्री फार के ऐसे अच्छे वीडियो के लिए सो लेट सीगेस बिना टाइम वेस्ट के जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं तो अभी गैश यहाँ पर टाइम वेस्ट कुछ भी नहीं करेंगे यहाँपर सबसे पहले हम चले याथा है कस्टे में चुड़ी पर तो यहाँपर आपको पता होगा कि फ्री फार के सेटिंग पर चुण पर जाते हैं फिर यहाँपर कंस्टे में चूड़ियो होता है यह मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि भाई कुछ-कुछ ऐसे नए-ने प्लेयर होते हैं जिनको कुछ भी पता नहीं होता तो हमारे जो नए भाई लोग उनको बताना ज़रूरी होता है तो देखें यहाँ पर कष्टे में चुड़ी होता है अब यहाँ से देखें आप टू सबसे पहले हम टूफिंगर के बारे मैं एच्छे से एक्स्प्रेंट करूंगा तो यहाँ पर देखिए टूफिंगर का कष्टे में चुड़ी मैं ऐसे आपको नहीं बता रहा है मतलब कि कुछ बंदे समस्ते हैं कि बाई ऐसा ही टूफिंगर का कष्टे में चुड़ी तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले एड़ाइटर्ज हम बात करते हैं यह वाली जो एच्चुड़ी है उसमें आप ज्यादा फायदा कैसे उठा सकते हो तो देखिए यहाँ पर आप जो कष्टा में चुड़ी देख रहा हो ना यह जो एच्चुड़ी है बिल्कुल डिफ हैं वैसे इसमें कुछ ज्यादा चेंज करने की जूरत नहीं है तो यहाँ पर सबसे पहले बात करें था हमारे एडवांटेश नंबर वन के फारे में तो आपको पता ही होगा कि जब भी हम कोई कुई कुड़ी रखते हैं यह एक लॉजिकली आप सोच लीजे जब भी नया क कुड़ी हैं माल दीज आप जो भी कस्टमे चुड़ी में खेल रहा हो उसमार आप एक महने से खेलिए लगात अरफ एक महने से खेले उसके बाद आपका जो हेंड रहेगा ना वहँ पर ट्रफ की आप इधर उदर जगह-जगह चेंज नहीं कर सकते हैं जैसे एक मेना की देखने को मल जाएगा left fire button आपको पता ही होगा जब हम scope one करते हैं तो वहाँ पर जो बड़ा fire button होता है उसमें require बहुत जादा होता है उसमें scope को इसको फायर ना करके हम जो left fire button होता है उसको use करते हैं तो left fire button जो होता है कि इस basically अगर देखा जाए तो default में यहाँ पर बगल में मतलब आदत जो पढ़ जाता है तो यहाँ पर एक और हमको extra finger यहाँ पर फिर से tap करना पड़ेगा मतलब कि एक extra activity बोल सकते हो तो यहाँ पर हम आपको एक अच्छा सा trick बताता हूं देख्या यहाँ पर क्या होता है एक setting दिया रहता है यहाँ पर left fire button यहाँ पर scope only और यहाँ करना कुछ नहीं है जो running का button होता है running के button में इसको नीचे में डाल देना मतलब कि उसके उपर ही आपको जितना बड़ा size है दोनों को बराबर करके डाल देना उसके बाद कि जब भी आप scope open करोगे तो scope open करोई तो पहली बार आप दौर नी सकते दौर नी सकते तो वहाँ पर दूसरे ड्वांटेज दो हमारा दूसरे ड्वांटेज कुछ ऐसा है कि आप जीतने भी बटन रखते हों मतलब कि जो भी आपका फायर का बटन है जैसे कि मैं बड़ा फायर बटन की बात नहीं कर रहा हूँ left fire बटन और जो running का बटन है और scope का बटन है ये सभी का size बिल्कुल बड़ा खरकर रखो बड़ा रखने का फायदा आपको बताता हूँ देखें कभी कभी कबी कभी का होता है कि हम बटन इते उटेल टैप कर लेते हैं हाला कि जो पो रहते हैं बार बार आदत पर करने में देखकर कोई भी फायर नहीं करता तो देखिए आपको इसको बढ़ा कर देना है और ट्रांस्परेड भी कर दो जिससे आपका डिस्प्लेम भी अच्छा से दिखे कोई भी आपर अपर दिक्कार टाइप कर ना हो चाहिए देखने में नहीं को सभी को कम सकम 6370 80 ऐसे कर करके रखो बड़ा-बड़ा साइज में रखोगे तो ज्यादा अच्छा स्टेप होगा उंगली जो है इधर उधर नहीं होगा डारेक्ट उसीवर पड़ जाएगा तो यह हमारा दूसरे अड्वेंटेज होगे तो अब हम बात करते हैं किसे हमारे तीसरे अड्वांटेज क के लिए क्या रखो तुजी वेरैम के लिए क्या रखो अलग अलग वह कंपणी के लिए कर रहो करो मतलब पूरा इसको मतलब एक तरीके से इसका कुछ बहुत ही बड़ा बवाल मचा रखें कि भाई फार बटन इतना रखने से हैट्सनॉट पड़ता है यह ऐसा रहता ना कि कि भाई इतना साइज में रखने से हैट्सनॉट पड़ता तो जीतने भी बंदक खियर रहे ना वाई उससब के सब प्रो रहते कोई एसा नूब नहीं रहता एक दूसरे को कोई मार ही नहीं पाते सबसे हैट्सनॉट लगता तो मतलब कि आपका फोन महंगा होना चाहिए बि 500 और डिजर्ट इगाल यह सब काफी सारे वीडियो बना रहा हूं उसमें किसा आप देख सकते हो हैट्सनॉट कैसे लगाते हैं उसमें आपको बहुत ही अच्छे से एक्स्प्रेंड कर दिया हूं तो किस आप से जब भी हैट्सनॉट नहीं लग रहा है तो फायर बटन को आपको कुछ एड्वांटेश ज्यादा देखने को मिलता है वहाँ पर आपका जो काम रहेगा तीन काम होगा एक साथ मतलब कि आप जो है एक तरीके से फायर कर सकते हो और आपका एक उंगली तो खाली रहेगा जैसे फायर कर रहे हो तो तो वहाँ पर तूरंद अपना जो से चार काम एक साथ कर सकते हो तो थ्री फिंगर में आपको कुछ ऐसा सेट अप करके रखना होगा अगर आप चाहते हो कि थ्री फिंगर का अच्छा सच्छा कष्टे में चोड़ी कैसे बना सके और भी एड्वांटेश जानना चाहते हो तो वीड़ो में कमेंट करके बता आ